हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ gala का पेपर नंबर वन, जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। सेक्शन ए और सेक्शन बी का फुल सॉल्यूशन देने वाली हूँ और सी डी ई आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। बताऊँगी कौन से चैप्टर का है ताकि आप उसे ढूंढो, ढूंढोगे तो आइडिया आएगा कौन से चैप्टर का है, और फिर याद करने की उसको कोशिश करो, समझने की कोशिश करो, ठीक है। तो चलो अब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और शुरू करते हैं। लेकिन हाँ, Marvel का एक पेपर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, उसका लिंक मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप देख लेना। चलो अब डिस्कस करते हैं। सो, सबसे पहले हम देखेंगे सेक्शन ए यानी कि एमसीक्यू। ओके, सबसे first, for which type of distribution a graph is drawn? Continuous. Graph आप कौन, ग्राफ आप कब बनाते हो? जब डेटा कंटिन्यूअस फॉर्म में दिया हो तब। और डायग्राम कब बनाते हो? जब डेटा डिस्क्रीट फॉर्म में दिया हो तब। कैसे याद रखोगे? तो D for diagram, D for discrete, और बचा क्या? कंटिन्यूअस, तो वो किसका हो गया? ग्राफ का हो गया, ठीक है। चलो इसको कैंसिल कर देती हूँ। Question number two, what was India's ranking in the world according to HDI in 2014? India की रैंकिंग थी 130। What is the maximum value of PQLI? Maximum value है उसकी 100। 0 से 100 ये वैल्यू होती है PQLI की, तो मैक्सिमम वैल्यू है 100, लोवेस्ट वैल्यू है 0, सही है। चलो fourth, which type of inflation called when there is an increase in demand? Simple demand pull. कैसे याद रखोगे? डिमांड शब्द, demand pull is the answer, that's it. When was RBI nationalised? Fifth number, तो कब आरबीआई नेशनलाइज्ड हुआ था? उन्नीस सौ उनचास, nineteen forty nine. How many major type of deposit exist in banks in India? कितने मेजर टाइप ऑफ डिपॉजिट होते हैं? तीन होते हैं। Seventh, how many minimum daily calories per person per day in rural areas is decided by Indian Council of Medical Research? Rural areas वाले लोगों को कितना मिनिमम कैलोरी लेना ही लेना है? सो याद रखना 2400 उनको लेना ही लेना है। Which state had the lowest poverty in the year 2013? इनमें से कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा गरीबी थी? दैट्स गोवा, ठीक है। Ninth, which type of production technique increase unemployment? इनमें से कौन सा प्रोडक्शन टेक्निक अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ाता है? कैपिटल इंटेंसिव, ठीक है।
टेंथ वाला देखते हैं। Compulsory nature of unemployment is seen in which context of labour supply? Active. Active का मतलब होता है पंद्रह से लेके चौंसठ या पैंसठ साल के उम्र के लोग। सो, अगर इनमें से कोई लोग अनएम्प्लॉयड है तो ही हम कहेंगे कि हाँ भाई वो अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर आते हैं। नहीं तो क्या बच्चे लोग अनएम्प्लॉयड है तो उन्हें हम अनएम्प्लॉयड थोड़ी कहेंगे, या बहुत बूढ़े लोग उन्हें काम नहीं मिल रहा है वो मतलब ऐसे भाई बूढ़े हैं तो उन्हें क्यों हम अनएम्प्लॉयड कहेंगे। और जिनकी उम्र इनमें नहीं आती उन्हें हम पैसिव कहते हैं। एक्टिव किसे कहते हैं? जिनकी उम्र पंद्रह से चौंसठ या पंद्रह से पैंसठ साल के बीच में है। सही है, यहाँ मैं टिक कर देती हूँ एक्टिव, और इधर ये। Eleventh, which country in the world has largest population? सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कौन से देश में है? भारत में। <laughs> नहीं, चाइना में। ऐसा तुम, तुम में से कोई तो बोला होगा भारत, इसलिए मैंने बोला Bharat. Twelfth, a balance of payment has how many account? Two account. कौन कौन से account? Current account and capital account. Thirteenth, railways are an example of what kind of industry? Public sector. Railway public sector में आता है। अभी सरकार सोच रही है उसको प्राइवेट में बदलने के लिए, तो एक बहुत बड़ा चेंज होगा अगर ऐसा हुआ तो। लेट्स सी क्या होता है। चलो हम, हमें अभी क्या करना है उसका। Fourteenth, how much investment is needed in large scale, large scale industries? कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज में? <laughs> Large scale more than ten crore, more than ten crores. What are the effect of attraction migration? Positive. अगर कोई बंदा माइग्रेट कर रहा है, गांव से शहर जा रहा है, तो कहीं ना कहीं उसका विकास होता ही है। सो पॉजिटिव है वो बात, ठीक है, migration is positive. Section B अब देखें, ये क्या है, हाँ सेक्शन बी देखते हैं। What is meant by diagram? Diagram का मतलब क्या होता है? तो देखो ऐसा ऐसा देखा है ना, इलेवेंथ में बहुत देखते होगे तुम लोग ये सब, ऐसा ऐसा सब ग्राफ, ऐसा ऐसा सब ग्राफ नहीं डायग्राम, ऐसा सब डायग्राम बहुत देखे थे ना इलेवेंथ में, तो वही बोल रहे हैं। What is meant by diagram? So a diagram is a representation of observable data by a way of picture. Seventeenth, which type of knowledge is essential to draw and understand a graph? आपको किसकी नॉलेज होनी चाहिए अगर आप ग्राफ बना रहे हो तो? क्या कोई भी ग्राफ बना लेगा? हम्म, कोई अनपढ़ इंसान क्या ग्राफ बना लेगा या ग्राफ को समझ लेगा? जी नहीं। The knowledge of statistics is essential. कौन सा नॉलेज होना चाहिए? स्टैटिस्टिक्स का नॉलेज।
What is per capita income? What is per capita income? When total income of a country, यानी कि when national income is divided with total population, the outcome is called per capita income. Total national income upon total population. सही है। चलिए उन्नीसवा, in India central bank is known by which name? India में सेंट्रल बैंक को क्या कहते हैं? आरबीआई कहते हैं। State the full form of ATM, automated teller machine. अब <laughs> वो टेलर नहीं है, देखो टेलर, टेलर ऐसी स्पेलिंग आएगी, मशीन की स्पेलिंग आती है इसलिए नहीं लिख रही हूँ। ऑटोमेटेड, ऑटोमेटेड एटीएम का फुल फॉर्म ये होता है। Okay, what is poverty line? Poverty line को हिंदी में बोले तो गरीब रेखा, इंग्लिश में बोलूँ तो डेफिनेशन के साथ द मिनिमम एक्सपेंडिचर और income required to ascertain the minimum basic needs and services is called poverty line. मतलब कि आपके पास एटलीस्ट उतना पैसा तो होना चाहिए कि आप अपने बेसिक नीड्स यानी कि जो खाना पानी कपड़े वो सब पूरा कर सके। अगर आप नहीं कर पाते हैं that means कि आप पॉवर्टी लाइन में आते हैं। सही है। बाईसवां देखते हैं। Who presented four measuring rod of measuring types of unemployment? Shri Raj Krishna committee, <laughs> Shri Krishna Raj committee, ऐसा ही है। श्री राज कृष्णा है कि कृष्णा राज है, उसमें मुझे थोड़ा कंफ्यूजन है। श्री कृष्णा राज कमेटी है, हम्म, अ, पता नहीं, आप देख लेना एक बार। श्री कृष्णा राज कमेटी, तो ये आंसर आएगा। 23, give the formula of death rate, number of death taking place in a year upon total population into thousand, ये इसका फॉर्मूला है। एक साल में जितना डेथ हो रहा है अपॉन टोटल पॉपुलेशन इनटू में हजार। ठीक है, चलो किसमें थे हम लोग? Give two example of cash crop. Cash crop का एग्जाम्पल दीजिए, कॉटन और jute. When was NABARD established? 1982। When is it said that there is deficit in balance of payment? कब आप ऐसा कहोगे कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिसिट है? When debit side is more and credit side is less, उस टाइम पर आप कहोगे कि डेफिसिट है। और कब कहोगे कि सरप्लस यानी कि प्रॉफिट है? जब क्रेडिट साइड ज़्यादा होगा एंड डेबिट कम होगा। सिंपल सी बात है ना यार, सरप्लस मतलब क्या होता है? प्रॉफिट होता है। इसका मतलब हमारा क्रेडिट साइड ज़्यादा होगा, डेबिट कम होगा। यहाँ डेफिसिट बोले हैं मतलब कि लॉस। कब लॉस होता है अपने को? अकाउंट पढ़ रहे हैं ना हम 2 साल से, इलेवन ट्वेल्व, इतना नॉलेज होगा ना कब लॉस होगा अपने को, जब डेबिट ज़्यादा होगा क्रेडिट कम होगा। At that time we said that there is deficit in balance of payment.
27, give the meaning of balance of trade. Balance of trade का मतलब क्या होता है? सो बेसिकली बोलूँ तो बैलेंस ऑफ ट्रेड एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट है which shows us the value of import and export from tangible goods. Balance of trade एक अकाउंटिंग स्टेटमेंट है जिसे देखकर हमें पता चलता है कि हमने कितना इंपोर्ट किया और कितना एक्सपोर्ट किया, किसका? टेंजिबल गुड्स का, मतलब उन गुड्स का जिन्हें हम छू सकते हैं, उनका हमने कितना एक्सपोर्ट करा, कितना इंपोर्ट करा, कितना इनकम आया, उसी को हम कहते हैं balance of trade. 28, what is cottage industry? Cottage industry का मतलब क्या होता है? The industries run by family members. ये जो इंडस्ट्रीज होती है फैमिली मेम्बर्स वाले ही चलाते हैं, बहुत कम इन्वेस्टमेंट का यूज़ करते हैं, बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी का लोग यूज़ करते हैं। So the industry run by business, sorry, the industries run by family members by using minimum electricity and by investing very little, so that industries are called cottage industry. Those industries are called cottage industries. When was the implementation of SEZ done in India? कब SEZ का इम्प्लीमेंटेशन हुआ था हमारे भारत में? 2000 में, ठीक है, 2000 में। नहीं पता चल रहा है ना, मुझे भी नहीं पता चल रहा है क्या लिखा मैंने। टू, ये क्या आ रहा है, 2000। What is meant by migration? Movement of people from one place to another is called migration. एक जगह से दूसरी जा-, जगह जाना, that is called migration. Simple है। सेक्शन सी डिस्कस कर लेते हैं, कौन सा क्वेश्चन कौन से चैप्टर का है। पहला देखिए, state the importance of diagram and graph in economics, chapter number 1। Mention the type of graph, chapter number 1। Mention any two limitation of the concept of economic growth, chapter number 2. How many are determinants of PQLI, chapter number 2. State the type of money, chapter number 3. State the characteristics of inflation, chapter number 3. Give the meaning of repo rate, reverse repo rate, chapter number 4. Explain the function of RBI as a banker to the government, chapter number 4. Explain the meaning of relative poverty, chapter number 5. Explain the cause of rural poverty in brief. Poverty, chapter number 5. Chapter number 6. When and with, chapter number 6. State any 4 factors influencing the balance of payment, chapter number 9, internal trade. This is also chapter number 9.
Who is called, what is called cooperative sector industries, chapter number 10. How can social structure be changed by industrialization, chapter number 10. Now let's get move on section D. Mention the caution areas in using computer and internet technologies for studying, chapter number 1. Difference between chapter number 2, chapter number 2, chapter number 5, chapter number 5. देख लीजिए आप, मैं कैंसिल कर रही हूँ। Explain the cause of low death rate in India population, chapter number 7. 7 मैंने पहले जो बनाया था वो चिड़िया जैसी लग रही थी। अभी 53, discuss any three factors influencing, chapter number 8. Write a note on exchange rate, chapter number 9. Discuss any three point of difference between domestic trade and international trade, chapter number 10. Discuss any three point to prove importance of small scale industry, chapter number 10. अभी सेक्शन ई आ गया है। ओसी में अच्छा है ना सेक्शन ई तो 4-5 रहता है, इसमें देखो कितना है, 3 4 5 6 7 8 है इसमें। चलो देखते हैं। Discuss the cause of inflation, chapter number 3 का है ये। Describe any 5 reason of unemployment in India. Unemployment कौन सा चैप्टर है? 7th। गिव द मीनिंग, एक मिनट, अनएम्प्लॉयमेंट 6th चैप्टर है। Give the meaning of birth rate and discuss social factor as the cause for high, chapter number 7, population. Discuss the institutional and technological factors on low productivity of agriculture in India, chapter number 8, agriculture. Explain the positive effect of urbanization, chapter number 11. Explain the cause of migration, chapter number 11. At last यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिया हुआ है, सिंपली इसको बार डायग्राम बना देना है, थोड़ा बहुत एनालाइज कर देना है कि हाँ, मतलब 1901 में 954 ही थे और देखते देखते 2011 में कितने कम फीमेल हो गई और 918 हो गई एस, अ, जब कंपेयर करें 1000 मेल्स से, तो ऐसा ऐसा मतलब एनालाइज करके आपको लिख देना है, ठीक है। ज़्यादा एनालिसिस मत करना, अ, ज़्यादा फोकस, अ, बना लेना पहले अच्छे से। ये ग्राफ डायग्राम बोला है ना, डायग्राम बोला है, सिंपल बार डायग्राम, वही सिंपल बार डायग्राम ग्राफ वही एक ही होता है। तो बार डायग्राम आपको बना लेना है, ऐसा वाला जो आता है ऐसा ऐसा वो बना लो और थोड़ा बहुत एनालिसिस कर दो। और ब्लाइंड स्टूडेंट्स को सिर्फ एनालिसिस ही करना है, सही है।
ओ ख़त्म हो गया। पेपर नंबर टू है जो हम कल सॉल्व करने वाले हैं। तो चलो यार, यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा ये पेपर नंबर वन gala का। मैं कल वापस से मिलने वाली हूँ आपसे पेपर नंबर टू के साथ। तब तक ले बाय बाय, टाटा, आओ जो अपना ख्याल रखो, पढ़ते रहो, बहुत कम टाइम है, पढ़ते रहो, बस पढ़ते रहो। चलो मैं मिलती हूँ कल, बाय फाइनली।